पटना से बड़ी खबर नितिश कैबिनेट की बैठाक जो चल रही थी वो बैठाक खत्म हो चुकी है और बैठाक में कुल चार एजेंडे पर मोहर लग दी अब ये जेंडे क्या है वो भी हम आपको जानकारी दे दें पांच फरवरी से बजट सत्र जो पहले की सरकार में तै किया गया था वो सत्र नहीं होगा बजट सत्र की तारीक अब आगे बढ़ा दी गई है यानि कि पांच फरवरी को जो बजट सत्र पहले से घोशित था वो नहीं होने वाला है नितिश कैबिनेट की बैठाक खत्म हो चार एजिंडों पर इस बैट्रेक में मोहर लगाई गई इसमें जो सबसे महत्व पूर्णबाद बजट सत्र को लेकर जानकारी सामने आ रही है कि पांच फरवरी से बजट सत्र नहीं शुरू होने वाला है इसके तारीख को फिलहाल के लिए आगे बढ़ा दिया क्या है तार इस नई सरकार में एंडिये की सरकार में जब बजट सत्र को लेकर जानकारी है वो फिलाल यहीं आती हुई कि तारीख का एलान किया जाएगा वो भी बाद में तो अब यह बैठक खत्म हो चुकी है बजट सत्रक से पहले नितिश की तरफ से यह मत्तपुर बैठक बुलाई गई और इस बैठक को लेकर अब यह बात सामने आती हुई कि वर्दमान राजनितिक पर इस थितिया जो है उस पर चर्चा जो है वो इस बैठक में जरूर की ग जिन चार एजंडों पर मुहर लगाई गई है उन एजंडों की गंभिटा को समस्ते हुए फिलहाल यह फैसला इस बाक लिया क्या है